ठीक है बच्चों, अब आ जाओ एक्सरसाइज 7.3 में। 7.3 का फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, how many 3 digit numbers can be formed by using the digit 1 to 9 if no digit is repeated. मतलब क्या है कि हमारे पास 1 2 3 4 5 6 7 8 9, ये टोटल कितने डिजिट्स दे रखे हैं, 9 डिजिट्स दे रखे हैं। इसमें से हमें करना क्या है कि 3 डिजिट्स का नंबर बनाना है, बट ध्यान में क्या रखना है कि कोई भी डिजिट रिपीट नहीं होना चाहिए। तो क्या करेंगे, इस क्वेश्चन का यही मतलब हुआ ना कि हमें 9 डिजिट में से 3 डिजिट एट ए टाइम लेके सिलेक्ट करके उसको ऑल पॉसिबल वे में परम्यूट करना है। यही बोल रहा है ना कि 3 डिजिट का नंबर बनाओ using the digit 1 to 9 if no digit is repeated. इसका ये मतलब है कि हमें करना है कि इस 9 डिजिट में से 3 डिजिट को सिलेक्ट करना है, ठीक है, उसके बाद उसे ऑल पॉसिबल वे में परम्यूट करना है। That means हमें परम्यूटेशन चाहिए 3 डिजिट का when we have total 9 different digits. तो इसका क्या होता है, ये सिंपल आंसर हो जाएगा, required number of, required numbers of numbers, मतलब कि नंबर्स का कितने नंबर्स बनेंगे, मतलब कितने अरेंजमेंट्स बनेंगे, वो ये बन जाएँगे नाइन पी थ्री। नंबर्स के कितने नंबर्स होंगे, मतलब कितने अरेंजमेंट्स होंगे, वो नाइन पी थ्री अरेंजमेंट्स होंगे। मतलब क्या हो गया कि 9 डिफरेंट, अ, हमारे पास डिजिट दे रखा है, उसमें से 3 डिजिट सेलेक्ट करके उसको ऑल पॉसिबल वे में अरेंज करना है। मतलब यही ऐसे ही होगा ना कि एक तो हो गया 1 2 3, एक हो गया 3 4 5, एक हो गया 6 7 9, इस टाइप के हमें क्या करने हैं, नंबर्स बनाने हैं। तो ये नंबर बनाने का क्या मतलब हो गया कि हमारे पास 9 डिफरेंट डिजिट्स है, 3 डिजिट्स हमें सेलेक्ट करके उसे परम्यूट करना है। तो वो किसके इक्वल होता है, नाइन पी थ्री के। और इसका एक तो तुम इसको ऐसे लिख सकते हो 9 factorial upon 9 minus 3 factorial, या फिर तुम इसको ऐसे भी लिख सकते हो 9 इंटू एट इंटू सेवन। इसका वैल्यू इसका वैल्यू सेम होगा, कैलकुलेट कर लो, 72 इंटू सेवन क्या हो जाएगा, 504, ये आंसर हो गया। ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 2 में। ठीक है बच्चों, अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर 2 में। क्वेश्चन नंबर 2 में क्या है, how many four digits, four digit numbers can are there with no digit repeated. Question में क्या बोल रहा है कि बताओ टोटल 4 डिजिट के कितने नंबर्स हैं जिसमें डिजिट रिपीट नहीं होना चाहिए। डिजिट रिपीट नहीं होना चाहिए, इसका मतलब क्या है कि इस टाइप के नंबर्स तुमसे पूछ रहा है, जैसे 4 5 3 6 9 8 3 4, इस टाइप के नंबर पूछ रहा है तुमसे कि बताओ कितने नंबर्स होंगे 4 डिजिट के। इस टाइप के नहीं पूछ रहा है 9 9 8 3 8 8 4 4, इस टाइप के नंबर नहीं पूछ रहा है। इस टाइप के नंबर पूछ रहा है कि बताओ 4 डिजिट के कितने ऐसे नंबर्स हैं जिसमें डिजिट रिपीट नहीं हो रहे हैं। तो उसके लिए क्या करोगे, उसके लिए देखो टोटल हमारे पास कितने नंबर्स होते हैं? Zero to nine, zero to nine से ही हम दुनिया का किसी भी नंबर को बनाते हैं। तो नंबर हमारे पास है zero one two three four five six seven eight nine. Total कितने नंबर्स हैं ये? टेन नंबर्स हैं। इसी से हम किसी भी नंबर को बनाते हैं। अब क्या बोल रहा है कि how many four digits number in which digit can not be repeated. Four digit के नंबर्स बताओ जिसमें डिजिट रिपीट नहीं हो सकता है। तो इसको करने के एक तो ऐसे मेथड हो गया कि तुम करो क्या कि चार बॉक्स बना लो, ठीक है। अब बताओ इस बॉक्स को तुम कितने वे से फिल कर सकते हो? इस बॉक्स को डिजिट रिपीट नहीं होना चाहिए। इस बॉक्स को कितने वे से फिल कर सकते हो? इस बॉक्स को तुम नाइन वे से फिल कर सकते हो। क्यों? बिकॉज ये जीरो नहीं कर सकते इस बॉक्स में, बिकॉज अगर इस बॉक्स में हम जीरो डाल देंगे तब तो थ्री डिजिट का नंबर बन जाएगा। तो इस बॉक्स में जीरो को छोड़ के वन से नाइन तक तुम कोई भी नंबर डाल सकते हो। तो इसके लिए कितनी पॉसिबिलिटी हो गई? इसके लिए नाइन पॉसिबिलिटी हो गई, ठीक है। अब मान लो कि वन से लेके नाइन तक हमने कोई भी एक नंबर इसमें डाल दिया, तो यहाँ वन से लेके नाइन तक कितने नंबर बचे? वन से लेके नाइन तक हमने कोई भी एक नंबर डाल दिया तो वन से नाइन में से एक नंबर चला गया, तो कितने नंबर बचे? वन से नाइन के बीच में एट नंबर्स बचे। अब उसमें एक जीरो भी इंक्लूड हो गया क्योंकि जीरो तो यहाँ डाल सकते हैं। समझ में आ रही है बात? वन से लेके नाइन तक में से हमने मान लो कि थ्री डाल दिया, तो थ्री डाल दिया तो कितने नंबर बचे? One two three four five six seven eight number बचे। अब तो जीरो भी यहाँ यूज कर सकते हैं, तो इसका मतलब इसे फिर फिल करने के कितने पॉसिबिलिटी हो गए? नाइन। अब दो नंबर चला गया, ठीक है, अब दो नंबर चला गया तो फिर इसे फिल करने के कितने पॉसिबिलिटी बचे? एट। फिर इसे फिल करने के कितने पॉसिबिलिटी बचे? सेवन। तो फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ मल्टीप्लिकेशन से क्या होगा? इसको मल्टीप्लाई कर दो तो रिक्वायर्ड फोर डिजिट नंबर्स क्या हो जाएंगे हमारे पास? फोर डिजिट्स नंबर्स क्या हो गया? Nine into nine into eight into seven, ये हो जाएगा फोर फाइव थ्री सिक्स, ये हो गया फोर फाइव थ्री सिक्स, ये हमारा आंसर हो गया। आ रही है ना बात समझ में? इसे फिल करने के टोटल नाइन पॉसिबिलिटी है, बिकॉज यहां जीरो नहीं डाल सकते। अगर हमने मान लो कि इस फर्स्ट बॉक्स को फाइव से फाइव से फिल कर दिया, अब हमारे पास कितने नंबर्स बचे? अभी भी नाइन नंबर्स बचे। अब तो जीरो इंक्लूड कर लेंगे बिकॉज यहां तो जीरो डाल सकते हैं। तो यहाँ पे इसके लिए कितनी पॉसिबिलिटी बचे? नाइन पॉसिबिलिटी बचे। नाइन नंबर्स में से हमने इसमें कोई भी एक नंबर डाल दिया तो फिर हमारे पास कितने नंबर्स बचे? एट नंबर्स बचे। तो यहाँ हम लोग कितने वे से फिल कर सकते हैं? एट वे से फिल कर सकते हैं। यहाँ कितने वे से फिल कर सकते हैं? सेवन वे से फिल कर सकते हैं। तो फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ मल्टीप्लीकेशन से क्या करेंगे? इसको मल्टीप्लाई कर देंगे। एक तो ये रास्ता हो गया। दूसरा क्या है कि तुम ऐसे देखो, दूसरा तुम अभी हमने क्या किया था, इससे पहले वाले क्वेश्चन में थ्री डिजिट नंबर्स बनाए थे, कितने मिले थे हमें थ्री डिजिट्स नंबर, 504। ठीक है, तुम इसको ऐसे भी बोल सकते हो, रिक्वायर्ड नंबर ऑफ नंबर को ऐसे भी बोल सकते हो कि nine into, uh, nine P three, इसको ये भी बोल सकते हो। नाइन क्यों? बिकॉज इसको फिल करने के तो नाइन पॉसिबिलिटी है। अब बच गए तीन बॉक्सेस, तीन बॉक्सेस बचे तो तीन बॉक्सेस के लिए कितने नंबर्स बचे? तीन बॉक्सेस के लिए अभी भी तो नाइन नंबर्स बचे, इसमें तो एक जीरो नहीं डाल सकते। मान लो कि इस बॉक्स को हमने फाइव से फिल कर दिया तो हमारे पास कितने नंबर्स बचे? नाइन नंबर्स बचे। अब इन नाइन नंबर्स को तुम थ्री एट ए टाइम लेके अरेंज कर दो, तो थ्री एट ए टाइम लेके अरेंज करोगे तो कितने पॉसिबिलिटी हो जाएंगे? नाइन पी थ्री वेज, तो nine into nine P three कर दो तो ये भी आ जाएगा हमें फोर फाइव थ्री सिक्स। ऐसे भी आंसर निकाल सकते हो, ये भी हमारा आंसर हो गया। ठीक है, अब मान लो किसी क्वेश्चन में बोलता है कि यहाँ क्या बोला है कि विथ नो डिजिट रिपीटेड, अगर यहाँ पे रिपीटेशन अलाउ कर देता तब कितनी पॉसिबिलिटी होती, मतलब तब कितने फोर डिजिट्स नंबर होते हैं जिसमें तुम डिजिट को रिपीट भी कर सकते हो। तो ये भी क्वेश्चन बहुत आसान है। अगर यहाँ पे बोला है ना नो डिजिट्स रिपीटेड, अगर मैं बोलता कि if digits can be repeated तब क्या करते? ये क्वेश्चन नहीं है, मैं ऐसे ही बता रहा हूँ। तब क्या करते? फिर फोर बॉक्स बनाते। इसको तो अभी भी हम कितने वे से फिल कर सकते हैं? नाइन वे से फिल कर सकते हैं। ठीक है, क्यों इसको नाइन वे से फिल कर सकते हैं? बिकॉज यहाँ जीरो नहीं डाल सकते। अगर जीरो डाल देंगे तब तो ये थ्री डिजिट नंबर हो जाएगा। अब इसकी कितनी पॉसिबिलिटी बची? अब इसकी टेन पॉसिबिलिटी बची। इसमें तुम कोई भी जीरो से नाइन तक कोई भी नंबर डाल दो तो यहाँ भी टेन, इसके लिए भी टेन डिजिट रिपीट हो रहा है तो इसके लिए भी टेन डिजिट रिपीट हो रहा है तो, तो टोटल कितने हो जाएंगे? रिक्वायर्ड फोर डिजिट्स नंबर क्या हो जाएगा? Required four digits numbers if digits can be repeated, ये क्या हो जाएगा? Nine into ten into ten into ten, nine zero zero zero, nine thousand numbers हो जाएंगे। अगर डिजिट रिपीट होगा तो फिर नाइन थाउजेंड नंबर्स हो जाएंगे। ठीक है, ये क्वेश्चन का पार्ट नहीं है, मैंने ऐसे ही बताया। ठीक है बच्चों, हो गया question number one and question number two. अब आते हैं हम लोग, अच्छा ये नीचे कट रहा है, अब देख लो। ठीक है, इसको फिल करने के कितने पॉसिबिलिटी? नाइन। इसको फिल करने के कितने पॉसिबिलिटी हो गए? टेन। इसे भी फिल करने के टेन पॉसिबिलिटी, यहाँ भी फिल करने के टेन पॉसिबिलिटी। ठीक है, क्योंकि यहाँ तो जीरो नहीं डाल सकते, बाकी कोई भी नंबर डाल सकते हैं। यहाँ तो जीरो से लेके नाइन तक कितने नंबर्स हैं? टेन नंबर्स हैं, कोई भी नंबर डाल सकते हैं यहाँ तो। यहाँ भी टेन नंबर्स डाल सकते हैं, क्यों? बिकॉज रिपीटेशन अलाउड है। यहाँ भी टेन डाल सकते हैं। मान लो कि यहाँ पे हमने फाइव डाल दिया तो यहाँ पे फाइव डाल दिया तो यहाँ पे भी फाइव डाल सकते हैं और यहाँ जीरो भी डाल सकते हैं। तो इसका मतलब जीरो से नाइन तक कोई भी नंबर यहाँ डाल सकते हैं। मान लो कि यहाँ पे हमने इस सेकेंड बॉक्स में हमने सिक्स डाल दिया तो यहाँ भी तो सिक्स डाल सकते हैं ना, तो इसके लिए भी तो टेन पॉसिबिलिटी है, फिर इसके लिए भी टेन पॉसिबिलिटी है। तो ये हमारे पास number of four digits number हो गए in which digits can be repeated. ठीक है, ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर टू। अब आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री में। अब बच्चों आ जाओ क्वेश्चन नंबर थ्री में। क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या बोल रहा है, how many three digit even numbers can be made using the digit one से लेके सेवन तक। हमें क्या करना है, थ्री डिजिट नंबर बनाना है। If no digit is repeated, कोई डिजिट रिपीट नहीं करना चाहिए। बहुत सिंपल है। करोगे क्या, तीन बॉक्स ऐसे बना लोगे, तीन बॉक्स बना लिया हमने। हमारे पास नंबर क्या है, one two three four six seven. इससे हमें थ्री डिजिट्स के नंबर, थ्री डिजिट्स के इवन नंबर्स बनाने हैं। ध्यान में क्या रखना है कि no digits can be repeated. तो बताओ इवन नंबर कैसे बनता है, मतलब इवन नंबर जो होता है उसके यूनिट प्लेस पे क्या होता है, हमेशा इवन नंबर होता है। कोई भी इवन नंबर देख लो उसके यूनिट प्लेस पे इवन नंबर होता है। तो इस बॉक्स, ये तो यूनिट प्लेस होगा, इसको फिल करने के कितने पॉसिबिलिटी हैं, या तो इसमें टू डाल सकते हो, या तो फोर डाल सकते हो, या तो सिक्स डाल सकते हो। तो इसके कितने पॉसिबिलिटी है, इसके थ्री पॉसिबिलिटी है। आगे बात समझ में। अब तुम ऐसे देखो, इसको फिल करने के कितने पॉसिबिलिटी है, इसको फिल करने के डिजिट्स क्या होना चाहिए, रिपीट नहीं करना चाहिए। तो इसमें ध्यान रखो कि टू फोर सिक्स में से अगर मैंने कोई भी एक नंबर डाल दिया तो कितने नंबर्स बच गए, टोटल कितने नंबर्स हैं, टू फोर सिक्स नंबर्स है टोटल। अब इस बॉक्स में मैंने टू फोर एंड सिक्स में से कोई भी एक नंबर डाल दिया तो हमारे पास कितने नंबर्स बच गए। अब यहां से आ जाओ, कितने नंबर्स बच गए, फाइव नंबर्स बच गए। तो इसको फाइव वे से फिल कर सकते हैं। उसके बाद इसको कितने वे से फिल कर सकते हैं, फाइव नंबर्स में से किसी भी एक नंबर से इसको फिल कर दिया तो इसके लिए कितनी पॉसिबिलिटी बची, फोर। तो हो गया five into four into three. तो फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ मल्टीप्लीकेशन से क्या हो गया, twenty into three sixty even numbers बन जाएंगे। एक बार फिर से, इवन नंबर का यूनिट प्लेस क्या होता है, हमेशा इवन नंबर होता है, ठीक है। तो ये यूनिट प्लेस होगा, तो यूनिट प्लेस के लिए हम इसके लिए कितनी पॉसिबिलिटी है, तीन पॉसिबिलिटी है, या तो टू डाल सकते हो, या तो फोर डाल सकते हो, या तो सिक्स डाल सकते हो। तो अगर टू फोर सिक्स में से हमने किसी भी एक नंबर से इसको फिल कर दिया, मान लो टू से फिल कर दिया, तो अब हमारे पास कितने नंबर्स बचे, अब हमारे पास फाइव नंबर्स बचे। टोटल कितने नंबर्स है, सिक्स नंबर्स है, तो अब हमारे पास फाइव नंबर्स बचे। तो अब यहां से आते हैं, हंड्रेड प्लेस से फिल करते हैं, तो इसको फिल करने की कितनी पॉसिबिलिटी होगी, फाइव। उसके बाद टेंस प्लेस को फिल करने की कित-, कितनी पॉसिबिलिटी होगी, फोर, बिकॉज मान लो फाइव नंबर्स बचे, किसी भी एक नंबर से हमने इसको फिल कर दिया, तो अब हमारे पास कितने नंबर्स है, अब हमारे पास, अ, फोर नंबर्स है।
अच्छा, यहाँ पे बोल क्या रहे, digit is repeated, sorry कोई बात नहीं, ये मैंने जो कंडीशन बता दिया ये क्या बताया, digit is not repeated, sorry कोई बात नहीं, अभी उसको भी देख लेते हैं। चलो एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन हो गया। इसमें क्या है कि डिजिट रिपीट बोल रहा, अभी जो मैं समझा रहा हूँ इसमें digits can not be repeated. इसको थ्री वेज से, अगर मैं मान लो ये बता रहा हूँ अभी digits can not be repeated, can not be repeated, sorry digits can not be repeated ये बता रहा हूं। उसके बाद आते हैं इस पे भी, तो इसको फाइव वे से फिल कर सकते हैं। फाइव वे में से किसी भी एक वे से फिल कर दिया तो इसके लिए कितनी पॉसिबिलिटी बची, फोर। तो टोटल क्या हो गया, सिक्सटी इवन नंबर्स बन जाएंगे if digits can not be repeated. और क्वेश्चन में तो बोल रहा है डिजिट्स कैन बी रिपीटेड, तो कोई बात नहीं है, ये तो और आसान है। अगर डिजिट्स को रिपीट कर सकते हो तो इसमें अभी भी तीन पॉसिबिलिटी है, इसमें अभी भी तीन पॉसिबिलिटी है, because इसमें यूनिट प्लेस में या तो टू डाल सकते हो, या तो फोर डाल सकते हो, या तो सिक्स डाल सकते हो। अब इसके लिए कितनी पॉसिबिलिटी है, इसमें तो कोई भी अब नंबर डाल सकते हो, टोटल सिक्स नंबर है तो इसके लिए सिक्स पॉसिबिलिटी है, इसके लिए भी सिक्स पॉसिबिलिटी है। क्यों? क्योंकि डिजिट्स रिपीट हो रहा है। जिस नंबर को तुमने यहाँ डाला है ना, वो सेम नंबर यहाँ भी डाल सकते हो, यहाँ भी डाल सकते हो, तो इसके लिए सिक्स पॉसिबिलिटी है, इसके लिए भी सिक्स पॉसिबिलिटी है। तो हमारा क्या हो जाएगा, फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ मल्टीप्लीकेशन से मल्टीप्लाई कर दो तो क्या हो गया, thirty six into three, one hundred ten even numbers बन जाएंगे। इस क्वेश्चन का आंसर ये हमारा है। चलो ये भी सीख लिया, सिक्सटी इवन नंबर्स होंगे if digits can not be repeated. अगर डिजिट रिपीट करेगा तो वन हंड्रेड टेन इवन नंबर्स होंगे। ये आंसर है इस क्वेश्चन का। ठीक है, ये हो गया बच्चों हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री। अब आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर में। ठीक है बच्चों, यहाँ पे एक्चुअल में क्या है कि मैंने मिस्टेक ये कर दिया कि ये जो आंसर है ना, ये आंसर नहीं है, अगेन सॉरी, ये आंसर है हमारा, मैंने ये देखा नहीं, नो डिजिट इज रिपीटेड। ठीक है, नो डिजिट इज, मैंने सिर्फ इतना ही पढ़ा था डिजिट इज रिपीटेड, यहां लिखा है नो डिजिट इज रिपीटेड, तो यही हमारा आंसर है। ठीक है, इसमें क्या होगा, ये सिक्सटी इवन नंबर्स बनेंगे, यही हमारा आंसर है। अब अगर तुम ऐसे बोलोगे कि फिर आपने बॉक्स यूज करना शुरू कर दिया, अगर बॉक्स यूज कर सकते हो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसको तुम ऐसे भी बोल सकते हो कि हमारे पास कितने नंबर्स हैं, वन टू थ्री, एक बार फिर आते क्वेश्चन नंबर थ्री पे, one two three four six seven. हमें क्या बोल रहा है कि हाउ मेनी थ्री डिजिट, तीन डिजिट का इवन नंबर बनाना है। Number can be made using the digit this if no digit is repeated, कोई डिजिट रिपीट नहीं करना चाहिए, तो कोई बात नहीं है। देखो बात को ध्यान से, इसके लिए तो तीन पॉसिबिलिटी है, अब अगर मैंने टू, फोर और सिक्स किसी भी एक नंबर से इसको फिल कर दिया तो अब हमारे पास कितने नंबर्स बचे? अब हमारे पास टोटल बचे सिक्स नंबर्स। सिक्स नंबर्स बचे ना। मान लो कि यहाँ पे हमने सिक्स डाल दिया, तो यहाँ पे सिक्स डाल दिया, तो अब हमारे पास कित-, कौन कौन से नंबर बचे? One, two, three, four and five, sorry three, six ही नंबर है टोटल। तो अगर ये सिक्स नंबर्स हैं तो अगर मान लो कि हमने तीन इवन नंबर में से कोई भी एक इवन नंबर डाल दिया तो अब हमारे पास कितने नंबर्स बचे? फाइव नंबर्स बचे, one, two, three, four and seven. अब इस फाइव नंबर्स को इन दो बॉक्सेस में कितने वे से अरेंज कर सकते हो? फाइव पी टू वे से। या फिर तुम ऐसे बोल लो कि हमारे पास क्या है, जो फाइव रिमेनिंग नंबर्स हैं उसमें से टू नंबर्स को लेके एट ए टाइम लेके हम क्या कर दे, परम्यूट कर दे, तो उसको परम्यूट करने के कितने वेज हो जाएंगे? फाइव पी टू। मतलब इन दोनों बॉक्स को फिल करने के कितने वेज हो जाएंगे? फाइव पी टू वेज। इस बॉक्स को फिल करने के कितने वेज हो गए? थ्री, मल्टीप्लाई कर दो, आ जाएगा ये सिक्सटी। ठीक है, देख लो फाइव पी टू का क्या होगा, five factorial upon five minus two, three factorial into three, तो ये क्या हो गया five into four into three factorial, और ये थ्री फैक्टोरियल कैंसिल, कैंसिल, तो ये हो गया थ्री, क्या हो गया ट्वेंटी इंटू थ्री, ये हो गया सिक्सटी। ऐसे भी लिख सकते हो। ठीक है, अब यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है क्वेश्चन नंबर फोर में, ये बच्चों आंसर, ठीक है, ये आंसर नहीं, ये आंसर नहीं मतलब ये भी तुम सीख लो, अगर डिजिट्स रिपीट करेगा तो फिर वन हंड्रेड एट इवन नंबर्स हो जाएंगे, और डिजिट अगर रिपीट नहीं करेगा देन सिक्सटी इवन नंबर्स हो जाएंगे। ठीक है, अब तुम देखो इस क्वेश्चन को। अब इस क्वेश्चन में क्या है, बात को ध्यान से सुनो। इस क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, find the number of four digit even numbers that can be formed using the digit this if no digit is repeated. अगर कोई डिजिट रिपीट नहीं कर रहा है तो हमें क्या करना है, इन सारे नंबर्स को यूज करके फोर डिजिट का नंबर बनाना है। फिर बोल रहा है how many of these will be even, ये सेम टाइप्स के सारे नंबर हैं। हमारे पास कितने टोटल नंबर्स हैं, हमारे पास है one, two, three, four and five. हमारे पास टोटल कितने नंबर्स हो गए, फाइव नंबर्स हैं। इन्हीं फाइव नंबर्स को यूज करके हमें फोर डिजिट का, अ, नंबर बनाना है। तो क्या करेंगे, इन फाइव नंबर्स में से कोई भी फोर नंबर सेलेक्ट करके उसको परम्यूट कर दे, या फिर ऐसा भी बोल सकते हो कि permutation of five numbers taken four at a time. अगर पांच नंबर में से चार नंबर को लेके परम्यूट करोगे तो वो जो नंबर ऑफ Permutations होगा वही तो हमारा नंबर ऑफ नंबर्स होगा, मतलब कि four, number of four digit numbers होगा। इसमें से कोई भी चार नंबर लेके उसको परम्यूट कर दो तो चार डिजिट का नंबर बन जाएगा। तो पहले का जो आंसर बोल रहा है ना, how find the number of four digit numbers that can be formed using the digit one two three four five if no digit is repeated, तो इसका आंसर क्या हो गया, पहले का तो आंसर हो गया फाइव पी फोर, ये आंसर हो गया। फाइव पी फोर का क्या होगा, five factorial upon five minus four factorial.
क्या होगा, five minus four one factorial, one factorial का वैल्यू होता है वन, ये हो गया फाइव फैक्टोरियल, यही हमारा आंसर हो गया। यही क्या हो गया हमारा आंसर। इसी को हम क्या बोल सकते हैं, ये क्या हमारा number of four digits number, कितने हो गए number of four digits number, five factorial हो गया। मतलब कि टोटल तुम five factorial four digits number बना सकते हो, ठीक है, by using the digit one two three four and five. अब क्या बोल रहा है, how many of these will be even. ये जो फाइव फैक्टोरियल है ना, फाइव फैक्टोरियल का वैल्यू क्या होगा, five into four into three into two into one, क्या होगा, ट्वेंटी इंटू सिक्स, वन ट्वेंटी। मतलब कि टोटल वन ट्वेंटी फोर डिजिट्स के नंबर आ जाएँगे। इस वन ट्वेंटी फोर डिजिट्स के नंबर में बताओ कितने इवन नंबर्स हैं। तो उसके लिए क्या करेंगे, चार डिजिट का नंबर है ना, चार बॉक्स बना लेंगे, ठीक है। इस बॉक्स को हम कितने वे से फिल कर सकते हैं, इस बॉक्स को हम सिर्फ दो वे से फिल कर सकते हैं। कौन कौन वे से, या तो टू डाल दें या तो फोर डाल दें। इसके लिए दो पॉसिबिलिटी है। अब दो वेज में से किसी भी एक वे से फिल कर दिया, मान लो यहाँ पे हमने फोर डाल दिया, तो अब हमारे पास कितने नंबर्स बच गए, टोटल कितने नंबर्स है, फाइव नंबर्स है, ठीक है। अगर फाइव नंबर्स में इस बॉक्स के लिए तो मतलब इवन यूनिट प्लेस के लिए तो दो ही पॉसिबिलिटी है, because even number बनाना है हमें, तो इस प्लेस के लिए हमारे पास दो पॉसिबिलिटी, या तो टू या तो फोर। टू या फोर में से कोई भी एक हमने नंबर इसमें डाल दिया, मान लो फोर डाल दिया, तो हमारे पास कितने नंबर्स बचे, फोर नंबर्स बचे। कितने बॉक्स हैं, तीन बॉक्स हैं, तो फोर नंबर्स को, फोर नंबर से तुम इस तीन बॉक्स को कितने वे से फिल कर सकते हो, फोर पी थ्री वे से फिल कर सकते हो, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, four P three into two, ये हो गया। तो क्या हो जाएगा, फोर पी थ्री का वैल्यू क्या होगा, four factorial, four minus three तो वन फैक्टोरियल इंटू टू। अब ये क्या होगा, four factorial, four into three into two, ये into two, twelve into four, forty eight, मतलब फोर्टी एट इवन नंबर्स बन जाएँगे। मतलब कि ये जो वन ट्वेंटी नंबर्स है ना, फोर डिजिट के जो नंबर्स हैं, इस वन ट्वेंटी नंबर्स में से फोर्टी एट नंबर्स इवन नंबर्स हैं, तो कितने ऑड नंबर्स हैं, one twenty minus forty eight, one twenty minus forty eight जो हो गए इतने ऑड नंबर्स हैं। टोटल कितने फोर डिजिट्स के नंबर बने, वन ट्वेंटी फोर डिजिट्स के नंबर बने। उस वन इन वन ट्वेंटी फोर डिजिट्स के नंबर में फोर्टी एट नंबर्स जो हैं वो इवन नंबर्स हैं, ठीक है। तो ऑड कितने नंबर्स है, वन ट्वेंटी माइनस वन forty eight, ये इतने ऑड नंबर्स हो जाएँगे।
ठीक है, समझ में आ रही होगी बात। ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर फोर भी कंप्लीट। अब आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव में। बच्चों आ जाओ क्वेश्चन नंबर फाइव में। क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या बोल रहा है कि from a committee of eight persons in how many ways can we choose a chairman and a vice chairman assuming one person can not hold more than one position. इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है क्या कि हमारे पास एक कमेटी है जिसमें टोटल एट पर्सन्स हैं, उसमें से हमें करना है क्या कि एक चेयरमैन को चूज करना है, एक वाइस चेयरमैन को चूज करना है। तो बत-, बोलो या बताओ कि कितने वेज में एक चेयरमैन और एक वाइस चेयरमैन सिलेक्ट किए जा सकते हैं। मान लो कि हमारे पास ऐसे नंबर्स हैं, ये पर्सन वन को मैंने ए बोल दिया, फिर बी बोल दिया, सी डी ई एफ, कितने हो गए तीन चार पाँच छः जी एच। मान लो कि पहला पर्सन ए है, दूसरा बी है, तीसरा सी है, डी ई एफ, ये सारे पर्सन्स के नेम है। अब हमें क्या करना है कि चेयरमैन और वाइस चेयरमैन सेलेक्ट करना है। तो कितने वे से सिलेक्ट कर सकते हैं? ऐसे भी तो हो सकता है कि हमारे पास जो ए पर्सन है वो चेयरमैन हो जाए और बी पर्सन वाइस चेयरमैन हो जाए। ये भी तो हो सकता है कि बी हमारा चेयरमैन हो जाए, ए वाइस चेयरमैन हो जाए। और यहाँ पे क्या बोल रहा है कि assuming one person can person can not hold more than one position, मतलब ऐसा नहीं हो सकता है कि चेयरमैन भी ए हो जाए और वाइस चेयरमैन भी ए हो जाए, ये नहीं हो सकता है। इसका साफ साफ मतलब क्या है कि हमारे पास टोटल एट ऑब्जेक्ट्स हैं जिसमें से हमें दो ऑब्जेक्ट्स को सिलेक्ट करके परम्यूट करना है। तो number of ways of choosing, uh, a chairman and a vice chairman is the number of ways of permuting eight different objects taken two at a time. Eight person है तो एट पर्सन तो डिफरेंट ही होंगे, एक दो पर्सन एक जैसे तो हो नहीं सकते, तो एट पर्सन डिफरेंट होंगे। तो इसका क्या मतलब है हमें कि एट डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स में से हमें दो ऑब्जेक्ट्स को सिलेक्ट करके परम्यूट करना है। सिंपल सा मतलब यही बोल रहा है कि find the number of permutation of eight objects या eight mens taken two at a time. यहाँ बोल दिया ना कि वाइस चेयरमैन और जो चेयरमैन है कोई एक पर्सन दोनों नहीं बन सकता है, वाइस चेयरमैन भी नहीं हो सकता और चेयरमैन भी नहीं हो सकता। इसका यह मतलब है कि रिपीटेशन इज नॉट अलाउड। तो इसका सिंपल आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर होगा number of ways, number of ways क्या हो जाएगा? नंबर ऑफ वेज हो जाएगा eight P two. Eight P two का वैल्यू क्या होगा? Eight factorial upon eight minus two factorial. ये हो गया एट फैक्टोरियल, ये हो गया सिक्स फैक्टोरियल, ये क्या हो गया eight into seven into six factorial upon six factorial. तो फिफ्टी सिक्स वेज से यही आंसर हो गया। फिफ्टी सिक्स वेज से हम लोग क्या कर सकते हैं, एट डिफरेंट मतलब एट पर्सन से एक चेयरमैन और एक वाइस चेयरमैन को सिलेक्ट कर सकते हैं, जिसमें हमने ये अज्यूम कर लिया कि कोई भी एक पर्सन दोनों पोस्ट नहीं ले सकता है, मतलब एक पर्सन ना ही चेयरमैन और वाइस, ये चेयरमैन और वाइस चेयरमैन दोनों इकट्ठे नहीं बन सकता है। तो टोटल नंबर ऑफ फेज कितने हो गए, फिफ्टी सिक्स।
सिंपल सा क्वेश्चन था। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर सिक्स में। क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या बोला है, find n if n minus one P three is to N P four, ये किसके इक्वल है, one is to nine. N निकालो तो कोई बात नहीं, n minus one P three is to N P four, ये किसके इक्वल दे रखा है, वन इज टू नाइन। तो इसको करने के अगेन दो मेथड है, दो मेथड नहीं है, कोई भी फॉर्मूला लगा लो। एन पी आर क्या होता है, एन पी आर होता है ना n into n minus one, n minus two, n minus r plus one. एक तो ये हो गया, दूसरा क्या हो गया, n factorial upon n minus r factorial, where r क्या होगा, जीरो टू एन होगा। यही दो फॉर्मूला होता है। अब नीचे आर का वैल्यू फोर है तो तुम ये भी फॉर्मूला यूज कर सकते हो, ये भी यूज कर सकते हो, कोई भी यूज कर सकते हो, दोनों एक ही फॉर्मूला डिफरेंट फॉर्म में है। तो मान लो कि अगर हमने इसे यूज किया तो उसको हम क्या लिख सकते हैं, एन माइनस वन, सबसे पहले तो ऐसे लिखा n minus one P three upon N P four, ये क्या होगा one upon nine. N minus one P three, इसका मतलब हमें क्या करना है, तीन टर्म्स तक एक्सपेंड करना है। तो पहले तो क्या लिखते हैं, एन फैक्टोरियल को क्या लिखते हैं, n into n minus one, एक एक कम करते जाते हैं, एन माइनस टू ऐसे कम करते हैं। एन की जगह क्या हमारे पास एन माइनस वन है, तो पहले क्या होगा एन एन, तो एन की जगह एन माइनस वन, फिर एक कम करेंगे n minus one minus one तो एन माइनस टू, फिर क्या होगा n minus two minus one, क्या होगा एन माइनस थ्री। देखो तीन टर्म्स तक हमने इसे एक्सपेंड किया अपॉन, ये क्या होगा एन एन पी फोर, तो चार टर्म्स तक एक्सपेंड करेंगे तो पहला तो एन होगा, फिर एक कम करेंगे एन माइनस वन, फिर एक कम करेंगे एन माइनस टू, फिर एक कम करेंगे एन माइनस थ्री, ये किसके इक्वल हो जाएगा वन अपॉन नाइन के इक्वल हो जाएगा। N minus one n minus one cancel, n minus two n minus two cancel, n minus three n minus three cancel, तो हमें क्या मिला one upon n is equals to one upon nine. Reciprocal ले लो दोनों साइड तो n is equals to nine, ये आंसर हो गया। ऑल्टरनेटिवली क्या कर सकते हो तुम, ऑल्टरनेटिवली ऐसे देख लो, ऑल्टरनेटिवली तुम इसको ऐसे देखो, ये दे, दे रखा है ना n minus one P three upon N P four, इसमें फॉर्मूला लगा लो एन माइनस वन, ये फॉर्मूला लगा लो, एन की जगह क्या एन माइनस वन, तो क्या लिखोगे n minus one factorial upon n minus r, तो एन की जगह एन माइनस वन है तो एन माइनस वन, आर की जगह थ्री है तो माइनस थ्री फैक्टोरियल अपॉन ये क्या होगा n factorial upon n minus four factorial is equals to one upon nine. ठीक है, अब ये क्या हो गया, n minus one factorial upon n minus, ये क्या हो गया, minus one minus three, n minus four factorial upon n factorial upon n minus four factorial is equals to one upon nine. ये कैंसिल हो गया डिनोमिनेटर, तो क्या हो जाएगा ये, ये हो जाएगा हमारे पास n minus one factorial upon n factorial is equals to one upon nine. अब ये n को क्या लिख सकते हैं, इसमें n माइनस वन और n में कौन बड़ा है, n बड़ा है, तो इसको हम एक्सपेंड करेंगे, तो इसको एक्सपेंड करेंगे तो क्या लिखेंगे, n माइनस वन फैक्टोरियल रहने दिया, इसको लिख लिया n into n minus one factorial one upon nine. ये अब कैंसिल हो गया, तो हमें क्या मिला यहाँ से, one upon n is equals to one upon nine, this implies that n is equals to nine. हो गया हमारा, ऐसे भी निकाल सकते हो आंसर, ठीक है ना, ये हमारा ऐसे भी आंसर हो गया, ये भी आंसर हो गया, ये भी क्या ऐसे भी निकाल सकते हो आंसर, एक ही बात है, ये दोनों फॉर्मूला तो एक ही है ना, डिफरेंट फॉर्म में यूज किया हुआ है, ठीक है। ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स। अब आ जाएंगे हम लोग question number seven eight next video में।